Hello friends and welcome to the Exams Made Simple and we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 13th of June 2021. तो 13 जून 2021 का The Hindu Newspaper Analysis देखेंगे। संडे का दिन है तो हम केवल हिंदू से ही स्टिक करके रखेंगे, बाकी चीज़ें आज नहीं देखेंगे। स्टार्ट करते हैं The Hindu newspaper के क्वेश्चंस के साथ जिनके आंसर्स आपको देने हैं। First question is Dehing Patkai National Park often seen in news is located in. Dehing Patkai National Park इनमें से कहाँ लोकेटेड है? Options are A Assam, B Manipur, C Meghalaya, D Arunachal Pradesh. Question number 2 is which of the following state has introduced smart kitchen project? Smart kitchen project इनमें से कौन से स्टेट ने इंट्रोड्यूस किया? Options are A Kerala, B West Bengal, C Himachal Pradesh या D Gujarat. Question number 3 is consider the following statements with respect to food borne diseases. Food borne diseases के रिस्पेक्ट में आपको बताना है कौन से स्टेटमेंट सही है कौन से गलत। पहला स्टेटमेंट कह रहा है Salmonella is a group of bacteria that can cause food borne illness known as salmonellosis. दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है norovirus is thought to be the most common cause of diarrhoea and vomiting illness. Question number statements आपको बताना है कौन से सही कौन से गलत है। One only, two only, both या none. This is the question number 3। Now let me tell you the answer for the questions asked. In questions के आंसर मैं आपको बताता हूँ। अ, पहला क्वेश्चन मैंने पूछा था दिहिंग पटकई कहाँ पर है, तो आपको मैं बताया था कि दिहिंग और रायमोना दोनों जो है असम में नए नेशनल पार्क बने हैं, तो कुल मिलाकर के असम में 7 नेशनल पार्क बन गए हैं। दिहिंग पटकई जो है वो, अ, असम में है, रायमोना भी असम में है, याद रखिएगा। Question number 2 is which of the following smart kitchen project. तो स्मार्ट इसमें ये मैंने पढ़ाया हुआ था आप लोग को, और, अ, स्मार्ट किचन जो है वो केरला में बना स्टार्ट किया गया है, स्मार्ट किचन प्रोजेक्ट केरला में किया गया है। क्वेश्चन नंबर 3 मैंने पूछा है फूड बॉर्न डिसीजेस के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। सैल्मोनेला जो है वो food borne diseases illness cause करता है सैल्मोनेलोसिस के नाम से। नोरो वायरस जो है it is thought to be one of the most common cause of the diarrhoea and vomiting illness. तो these are the correct answers for these 3 questions. I hope you got clarity. आगे मूव करते हैं, न्यूज़ एनालिसिस पार्ट में आते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि जीएसटी जो है वो 14 कोविड रिलीफ गुड्स के लिए कम की गई है, ठीक है ना। It has been reduced for, for, for now. For example tocilizumab और एम्फोटेरेसिन जो है ये अभी एग्जिस्टिंग 5% इनके ऊपर टैक्स लग रहा था, अब 0% लगेगा, कोई टैक्स नहीं लगेगा। Remdesivir and anti coagulant like heparin, इनमें 12% का टैक्स लगता था, लगा, लेकिन अब केवल 5% का टैक्स लगेगा। Then oxygen concentrator, ventilator, BiPAP machine, pulse oximeter, testing kit, ये सब 12% के टैक्स से आते थे पहले, अब 5% के टैक्स पे आएंगे। Then hand sanitiser, temperature checking equipment, gas और इलेक्ट्रिक फर्नेस, है ना, तो ये सारे पहले 18% पे आता था, 5% पे आ जाएंगे। Then ambulances पे 28% का टैक्स लगता था, अब केवल 12% का टैक्स लगेगा। तो these are the advantages now, और इनको डिक्रीज किया गया है सीइंग the pandemic and उसके रिगार्डिंग ये सारा रिलीफ जो इक्विपमेंट और ये सब खरीदा जाएगा उसको देखते हुए इसको कम किया गया है, ठीक है ना।
सेकेंड न्यूज़ है डी क्लासिफिकेशन पॉलिसी। तो नई डी क्लासिफिकेशन पॉलिसी जो है डिफेंस मिनिस्ट्री ने उसको नॉट दी है। डी क्लासिफिकेशन पॉलिसी क्या होती है? जैसे मान लो कोई चीज़, कोई क्लासीफाइड प्रोजेक्ट हुआ, कोई क्लासीफाइड चीज़ हुई, क्लासीफाइड मतलब कि बहुत टॉप सीक्रेट टाइप की चीज़ हुई, अब उसको कितने सालों के बाद आप डी क्लासीफाई कर सकते हो या, या उसकी डिटेल्स आप पब्लिक के सामने ला सकते हो, ये डी क्लासिफिकेशन पॉलिसी के अंतर्गत बताया जाएगा। तो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने अप्रूव किया policy on on archiving, declassification, compilation and publication of war and operation histories. तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के जितने भी वॉर या ऑपरेशनल हिस्ट्रीज है, कोई भी ऑपरेशन, ऑपरेशन, अ, अ, से राहत किया, सपोज कुछ भी किया, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने जो भी किया अलग से, उसके रिगार्डिंग डी क्लासिफिकेशन, उसका कंपाइलेशन, उसका पब्लिकेशन, ये सारी चीज़ें इस पॉलिसी के अंतर्गत देखी जाएगी। अब इसमें इन्होंने कहा है कि जैसे, अ, बहुत पुराने जो वॉर है, फॉर एग्जांपल 1962 का जो वॉर हुआ, चाइनीज़ वॉर हुआ, ये सब जैसे वॉर हुआ, तो इनको केस बाय केस बेसिस पे डिक्लासीफाई किया जाएगा on the basis of the recommendation of the committee, ठीक है ना। तो एक कमेटी भी कॉन्स्टिट्यूट करने के लिए बोला गया इस पॉलिसी के अंतर्गत। ये कमेटी जो है उसको कौन हेड करेगा, उसको हेड करेगा joint secretary ministry of defence. Ministry of defence का जॉइंट सेक्रेटरी जो है वो हेड करेगा इस कमेटी को। एंड इस कमेटी, फिर ये कमेटी डिसाइड करेगी कि केस बाय केस बेसिस पे कि कौन से, अ, किस वॉर को डिक्लासीफाई करना है, किस वॉर को डिक्लासीफाई नहीं करना है, ठीक है ना। जैसे कि यहाँ पे, अ, अब पॉलिसी क्या बोलते हैं, तो पॉलिसी के according record should ordinarily be declassified in 25 years, ठीक है ना। तो इनका ये कहना है डिक्लासिफिकेशन पॉलिसी में कि जो रिकॉर्ड्स हैं वो 25 सालों में डिक्लासीफाई कर दिए हैं, they should be normally declassified in 25 years. अब ये 25 सालों से पीछे के जो रिकॉर्ड हैं, records older than 25, uh, years, they should be appraised by, uh, by archival experts and transfer to the National Archives of India once the war operation histories have been compiled. तो जैसे ही इनकी वॉर हिस्ट्रीज या, या ऑपरेशन का के हिस्ट्री जो है कंपाइल हो जाए तो फिर उनको नेशनल आर्काइव्स ऑफ इंडिया में भेज देना चाहिए, ठीक है ना। डिक्लासीफाई करने से पहले, लेकिन मैंने आपको बताया कि जो बहुत पुराने वॉर हैं इन सब का है तो उनको केस बाय केस बेसिस पे, जैसे कि 1962 का वॉर हो गया या ऑपरेशन ब्लू स्टार हो गया, तो उनको केस बाय केस बेसिस पे ही डिक्लासीफाई किया जा सकता है, जो इंपॉर्टेंट वॉर्स एंड ऑल है, ठीक है ना। और कॉन्फिडेंशियल केसेस के केस में इन्होंने कहा कि, अ, जैसे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंशियल केसेस है, for example Henderson Brooks report on 1962 war, देखो यहाँ पे लिखा है हेंडरसन ब्रुक्स रिपोर्ट। तो अगर आपसे पहली चीज़ तो ये पूछा जा सकता है कि हेंडरसन ब्रुक्स रिपोर्ट किससे रिलेटेड है, तो हेंडरसन ब्रुक्स रिपोर्ट याद रखिएगा it is related to the 1962 war with China, इस तरीके की कोई चीज़, या ऑपरेशन ब्लू स्टार 1984 का हो गया, तो इसके लिए उन्होंने कहा कि इस तरीके की चीज़ों के लिए केस बाय केस बेसिस पे कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद ही लिया जा सकता है फैसला, और केस बाय केस बेसिस पे इनको डिक्लासीफाई किया जा सकता है, ठीक है ना।
And the policy mandates constitution of a committee headed by joint secretary ministry of defence. ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। इसमें पॉलिसी के अंदर के अंदर ही एक, एक मतलब प्रोसीजर दिया है कमेटी को कॉन्स्टिट्यूट करने का, जिसको joint secretary ministry of defence head करेगा। अगली जो न्यूज़ है वही फ्रंट पेज से ही है। देखो यहाँ पे ऑपरेशन ओलिविया, अगर आपसे कोई पूछे ऑपरेशन ओलिविया क्या है तो ये इंडियन कोस्ट गार्ड्स का ऑपरेशन है, याद रखिएगा इंडियन कोस्ट गार्ड्स का ऑपरेशन है। Operation Olivia is for rescuing and saving and protecting the olive ridley turtles, याद रखिएगा ऑलिव रिडली टर्टल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, सेव करने के लिए ये ऑपरेशन ओलिविया जो है ये इंडियन कोस्ट गार्ड चलाते हैं, ठीक है ना। इंडियन कोस्ट गार्ड आप सबको मैंने पहले ही बताया कि एक इंपॉर्टेंट फैक्टर उनके रिगार्डिंग ये है कि वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आते हैं, ठीक है ना। कई लोगों को कन्फ्यूजन है कि वो होम मिनिस्ट्री के अंदर या मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के अंदर आएँगे, बट ऐसा नहीं है, वो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड, ठीक है ना। Operation Olivia is now for the protection of olive ridley turtles, और ये नाइनटीन एटीज़ में इनिशिएट किया गया था, नाइनटीन एटीज़ में, अर्ली नाइनटीन एटीज़ में इनिशिएट किया गया था। एंड उड़ीसा कोस्ट में बेसिकली जहाँ पे ब्रीडिंग ग्राउंड है आपके ऑलिव रिडली टर्टल्स का, ऑलिव रिडली टर्टल का ब्रीडिंग ग्राउंड कहाँ पर है? ये आपका मेनली जो उड़ीसा वाला रीजन है, भितरकनिका वाला रीजन है, वहाँ पर है। और यहीं पे देवी रिवर, गहिरमाथा, सॉरी मैं आपको बताता हूँ ये एग्जैक्ट लोकेशन जो है वो गहिरमाथा है। This is at the mouth of the Devi river, Gahirmatha जगह है और ये कहाँ पर पड़ती है? The mouth of the Devi river, ठीक है ना। एंड इन ऋषिकुल्या, ये दो जगह याद रखिएगा, Gahirmatha mouth of the Devi river and Rushikulya, these are the location जहाँ पर ये लैक्स में नेस्टिंग करते हैं। अच्छा एक और चीज़, ऑलिव रिडली की जो नेस्टिंग होती है, ऑलिव रिडली टर्टल्स की जो नेस्टिंग होती है, जो मास नेस्टिंग कहलाती है, it is known as the mass nesting, मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में लोग एक साथ ऐसे इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से फॉर्मेशन बना लेते हैं और इसमें लगभग पचास हज़ार से एक लाख टर्टल्स रहेंगे। तो इसको कहते हैं arribada, this is known as the arribada, this mass nesting is known as the arribada, ठीक है ना। तो इसको भी याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होना। देखो यहाँ पे लिखा भी है, the olive ridley turtle is one of the most extraordinary nesting habits in the natural world including mass nesting called arribadas. तो ये देखो नीचे लिखा है ना अरीबाडास, तो ये अरीबाडास जरूर याद रखना टर्म कि इनकी जो मास नेस्टिंग है वो अरीबाडा कहलाती है, ठीक है ना। इंडिया में अगर प्रोटेक्शन का स्टेटस बताऊं तो लगभग सी टर्टल्स की पाँच स्पीशीज़ हैं which are found in India, they are included in schedule one of the Indian wild life protection act of 1972। तो ये सारी की सारी जो स्पीशीज़ हैं ये शेड्यूल वन स्पीशीज़ है of the wild life protection of wild life protection act of 1972 and appendix one में पढ़ते हैं ये ऑन साइट, साइट्स के अपेंडिक्स वन में पढ़ते हैं। साइट्स यानी कि convention of international trade in endangered species of wild fauna and flora, ठीक है ना। तो ये जो साइट्स है ये क्या करता है, ये प्रोहिबिट करता है ट्रेड इन टर्टल प्रोडक्ट्स, ठीक है ना। टर्टल प्रोडक्ट्स में ट्रेड नहीं कर सकती जो सिग्नेटरी कंट्रीज हैं, they can not trade in, uh, turtle products, तो साइट्स उसको रोकता है। और दूसरा इंडिया का जो एक्ट है, Indian wildlife protection act of 1972, उसमें मैक्सिमम प्रोटेक्शन दी हुई है इन 5 स्पीशीज ऑफ सी टर्टल्स को, and they are under the schedule 1 of that, ठीक है ना। तो ये शेड्यूल 1 में है ऑलरेडी, ठीक है, इसको याद रखिएगा। और, अ, ऑलिव रिडली का जो साइंटिफिक नेम है वो, अ, देखो लिखा है लेपिडो, लेपिडोकेलिस ओलिवेसिया, लेपिडोकेलिस ओलिवेसिया याद रखिएगा। It is listed as vulnerable under the IUCN। ये एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आपको अपने को पता चलेगी कि ये आईयूसीएन के अंदर जो है वल्नरेबल स्टेटस में है, और आईयूसीएन के अंदर क्या है, वल्नरेबल स्टेटस में। तो The Hindu भी काफ़ी ज़्यादा यूपीएससी के हिसाब से ही देखो पूरा नोट्स भी उन्होंने बनाया है, ठीक है ना। तो आईयूसीएन में ये वल्नरेबल कैटेगरी में है। तो these are the things which are important. I hope you got clarity regarding these news items. आगे मूव करते हैं। 2041 draft plan envisions capital as a 24 hour city. अब यहाँ पे मैंने कल भी आपको बताया था कि न्यू दिल्ली के लिए ड्राफ्ट प्लान रिलीज हुआ है, ड्राफ्ट प्लान 2041। अब ये मतलब अगले दो बीस साल, दो डिकेड, अगले दो डिकेड यानी कि 20 साल कैसे चलने वाला है दिल्ली का डेवलपमेंट और एनवायरनमेंट को किस तरीके से बैलेंस बना करके चलेंगे, ये सारी चीज़ें इस प्लान में है। अब उन्होंने बेसिकली प्लान ये किया है कि, अ, Delhi will be developed as a 24 hours hour city and, uh, it will be fostering night time economy, night time economy, fostering a night time economy and also proposes to encourage public transporters such as DMRC यानी कि Delhi Metro Rail Corporation and, uh, DTC यानी कि Delhi Transport Corporation to operate low frequency night time services also. तो इन्होंने दोनों चीज़ें की, मतलब एक तो पहली चीज़ कि नाइट इकोनॉमी को प्रॉस्परस बनाने के लिए, नाइट इकोनॉमी को और ज़्यादा यूज़ करने के लिए, एंड दूसरी चीज़ जो है कि डीएमआरसी और डीटीसी को इनकरेज किया जा रहा है ताकि low frequency night time services जो हैं उनको, अ, डेवलप किया जा सके, ताकि जो प्राइवेट व्हीकल्स हैं और जो प्राइवेट इस तरीके का ट्रांसपोर्टेशन है उसको पूरी तरीके से ख़त्म किया जा सके और धीरे-धीरे पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन में शिफ्ट किया जा सके। तो इसका बेनिफिट इनडायरेक्टली हमको कहाँ मिलेगा, इसका बेनिफिट हमको मिलेगा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन में, क्लाइमेट चेंज को रोकने में, एमिशंस को रोकने में, ये सब चीज़ें मिलेगा। तो ये जो master plan of the Delhi nine two thousand forty one है, 2041 का MPD master plan for Delhi, ये 2041 का प्लान रहेगा। It is one of the primary objective is to build on, uh, build on the capital's extensive public and shared transport infrastructure and to reduce the dependence on private vehicles. तो वो tra-, private vehicles पर डिपेंडेंस को भी ख़त्म करेगा और कि बहुत अच्छे तरीके से, अ, डेवलप किया जाएगा। जैसे कि, अ, स्पेसिफिक एरिया बनाए जाएंगे, अ, अ, फुटफॉल वाले एरियाज अलग रहेंगे, टूरिस्ट हॉटस्पॉट्स अलग रहेंगे, पेडेस्ट्रियन ओनली जोन्स अलग रहेंगे, टैक्टिकल अर्ब-, अर्बनिज्म रहेगा, है ना। तो ये सारी चीज़ें देखी जाएंगी इस बार के मास्टर प्लान ऑफ दिल्ली में। तो I hope you got clarity regarding that as well. आगे मूव करते हैं। इधर ऐसे कोई न्यूज़ नहीं है जो अपन डिस्कस करें, तो आगे आप मूव कर सकते हैं मेरे साथ।
अगली न्यूज़ देखो यहाँ पे G seven leaders take on China, plan to stop new pandemics. तो यहाँ पे जी सेवन की मीटिंग हुई थी, आप सबको पता है। जी सेवन की मीटिंग में, अ, डिसाइड किया गया कि चाइना का जो इस तरीके से रा-, राइज है, belt and road initiative in all, इसको काउंटर करने के लिए उन्होंने एक स्ट्रैटेजी दी है। ऑलरेडी ये स्ट्रैटेजी, अ, में मतलब न्यूज़ में रहती है, इसका नाम है बी थ्री डब्ल्यू, यानी कि बिल्ड बैक बेटर। इसको याद रखिएगा, बी थ्री में ये B three W, build back better world, build back better world, world. तो ये याद रखिएगा बी थ्री डब्ल्यू प्रोजेक्ट जो है ये इन्होंने क्या है, और ये चाइना का जो ट्रिलियन डॉलर प्रोजेक्ट है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, तो उसको काउंटर करने के लिए एक तरह से ये स्ट्रैटेजी जो है ये डेवलप की गई। ऑलरेडी ये स्ट्रैटेजी मेंशन थी कहाँ पर, सेंडाई फ्रेमवर्क जब आया था तो भी जापान, अ, जा-, जापानी शिंजो एबे ने इसको बिल्ड बैक बेटर से स्टार्ट किया था। उन्होंने कहा था build back better will be the aim of this strategy Sendai framework, और ये याद रखिएगा बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड, ठीक है ना। और दूसरी चीज़ जी सेवन मेंबर्स तो आप सबको पता है ना, जी सेवन मेंबर्स कौन कौन से, फिर मैं रिपीट कर देता हूँ, United States, uh, Canada, United Kingdom, Germany, Italy, France and Japan. These are the seven members. कौन कौन से हैं? United States, Canada, United Kingdom, Germany, Italy, France and Japan. These are the seven countries which are there, which are part of the G seven. इसके अलावा आगे फ्यूचर में कोई पैंडेमिक्स ना हो इसको भी रोकने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं, ठीक है ना। इसके अलावा यहाँ पर देखिए जी सेवन के एग्रीमेंट हुए थे on the Carbis Bay declaration. देखो Carbis Bay declaration which is a series of commitment to curb the future pandemics. Carbis Bay declaration अगर आपसे कोई पूछे तो कार्बिस बे डिक्लेरेशन क्या है? It is a series of commitments to curb the future pandemics after COVID nineteen, ठीक है ना। तो इस तरीके से कार्बिस बे डिक्लेरेशन भी आप याद रखना, Carbis Bay declaration, this is the important term, you should remember this again, ठीक है ना। इसको याद रखिएगा कार्बिस बे डिक्लेरेशन। मेंबर्स मैंने ऑलरेडी बता दिए, Britain, Canada, France, Germany, Italy, Japan and US, they are they are the seven members. Carbis Bay declaration एक इंपॉर्टेंट टर्म था जो कि आप यहाँ पर याद रख सकते हैं, ठीक है ना। मीट भरिता भरतलासुचस tapani, it's a carnivorous reptile that live 240 million years ago. तो ये नाम बस याद रखिएगा, भरिता, भरिताला, अ, सूचस तपानी, भरिताला सूचस तपानी। This is a carnivorous that lived 240 million years ago, and, uh, the reptile belongs to a genus and species previously known, uh, unknown to science. बहुत पहले वो भी नहीं था, नाम है इसका भरिताला, भरिता, भरिताला सूचस तपानी, याद रखिएगा। एंड, uh, इसमें तेलुगु लैंग्वेज के शब्द हैं, जैसे भारी मीन्स ह्यूज, ताला means head, and Suchus is the name of the Egyptian crocodile headed deity. तो, uh, ये एक क्रोकोडाइल हेडेड डीटी है, अ, इजिप्शियन, अ, जिस, जिसको सूचस बोलते हैं, उनके ऊपर ये नाम रखा गया था, ठीक है ना। एंड they, Belong to extinct reptile family known as Erythrosuchidae, याद रखिएगा एरिथ्रोसूचिडे फैमिली से ये बिलोंग करते थे। साइंस पेज में न्यूज़ है तो मैंने आपको बता दिया, अदरवाइज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बिटकॉइन पुश, अब ये जो आर्टिकल है हम डिस्कस करने वाले हैं, इस आर्टिकल में ये बताया गया कि एल सल्वाडोर जो है पहली कंट्री बन गई जिसने कि बिटकॉइन को लीगल टेंडर घोषित कर दिया है, ठीक है ना। अब सबसे पहली बात ऑथर ने कहा है कि एल सल्वाडोर की जो करेंसी है वो यूएस क्यों है, यूएस की डॉलर क्यों है। सबसे पहली बात, ऐसी कंट्रीज, कई कंट्रीज जिनकी करेंसी खुद की बहुत वोलेटाइल रहती है, अनस्टेबल रहती है, जैसे कि जिम्बाब्वे में बहुत ज़्यादा हाइपर इन्फ्लेशन हो गया, तो ऐसी कंट्रीज़ क्या करती हैं कि फिर वो डॉलर को अपनी करेंसी बना लेती हैं। डॉलर की करेंसी बनाने से उनको क्या फ़ायदा मिलता है कि वो स्टेबिलिटी एक प्रोवाइड हो जाती है। ऑब्वियस बात है, डॉलर स्टेबल रहता है तो उनको स्टेबिलिटी मिल जाती है। तो एल सल्वाडोर ने 2001 में अपनी इकॉनमी को डॉलराइज कर दिया था, मतलब कि डॉलर को अपनी करेंसी बना लिया था, ठीक है ना। अब दूसरा इसका एक नुकसान लेकिन ये होता है, इसका नुकसान ये होता है कि जब डॉलर करेंसी बना लेते हैं तो you, US का जो सेंट्रल बैंक है, यानी कि फेड, फेड बैंक जो है, फेडरल बैंक जो है, जब वो अपनी पॉलिसीज चेंज करता है तो यूएस को तो फ़ायदा होता है, लेकिन बाकी कंट्रीज़ जिन्होंने यूएस के डॉलर को अपनी करेंसी बनाई होती है उनको नुकसान होने लगता है, ठीक है ना। तो इसी कारण से इन्होंने बिटकॉइन को भी रेशनलाइज कर दिया है। और इसका, इसका एक इम्पॉर्टेंट, इम्पोर्टेंस क्या होगा कि कई जगह देखो डॉलर में जब ट्रांजैक्शन होता है तो उनकी ट्रांजैक्शन फीस लगती है, लेकिन बिटकॉइन के केस में ट्रांसफ़र आप जब बिटकॉइन के केस में करेंगे तो ट्रांजैक्शन फीस जो बैंक्स और एजेंसीज की है वो कम हो जाएगी, वो लगेगी ही नहीं, है ना। क्योंकि अभी भी जो बिटकॉइन है वो एक डिसेंट्रलाइज्ड लेजर में काम करता है, इसीलिए कंट्रीज और बैंक्स जो है इसको अलाउ नहीं कर पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये डिसेंट्रलाइज सिस्टम पे काम करता है। बैंक जो है वो हमेशा सेंट्रलाइज सिस्टम पे ज़्यादातर भरोसा रखते हैं ताकि उनके ऊपर रेगुलेशन और मॉनिटरिंग ज़्यादा हो सके, है ना। तो बिटकॉइन के केस में ऐसा नहीं है, तो इसकी ट्रांजेक्शन फीस को कम कर, करने का एल सल्वाडोर को बेनिफिट मिल जाएगा। गवर्नमेंट्स क्यों मतलब कि मतलब कॉन्स्पिक्यूअस हैं या फिर बिटकॉइन को, क्रिप्टो करेंसी को लीगलाइज करने में क्यों घबराती हैं? तो इसका रीज़न ये है सबसे पहली बात कि इनका डिसेंट्रलाइज्ड कंट्रोल, इसके, इसके ऊपर कोई रेगुलेटर काम नहीं कर सकता क्रिप्टो करेंसी के ऊपर, तो सबसे बड़ा रीज़न तो ये हो गया, ठीक है ना। दूसरी चीज़ ये कि हाईली वॉलेटाइल है। फॉर एग्जाम्पल अगर एलन मस्क ने एक ट्वीट कर दिया तो इसकी करेंसी के रेट्स बिल्कुल चालीस लाख से तीस लाख पर आ गए या तीस लाख से चालीस लाख पर भी आ सकते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा एक, एक डिसएडवांटेज है, तो एक बहुत वॉलेटाइल है। तीसरा ये है कि बहुत ज़्यादा एनर्जी का यूज़ होता है, क्योंकि इसकी माइनिंग में बहुत ज़्यादा सुपर कंप्यूटर्स और ये सब लगते हैं जिसमें एमिशंस भी होते हैं, इन्वायरमेंट के तरीके से नुकसान भी पहुंचता है एक तरीके से। तो ये तीन रीजंस है जिस कारण से बिटकॉइन को लोग एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। So these are the things. And आज The Hindu के न्यूज़पेपर में यही न्यूज़ आइटम्स हैं। I hope you got clarity. That is it for the day. Thank you and have a nice day.